नमस्कार friends, मैं हूं आपकी अपनी शैल। मेरे चैनल Shail Ravi vlog पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज मैं वीडियो लेके आई हूं, वो है एक रिक्वेस्टेड वीडियो। एक मेरी व्यूवर्स है, उसने बोला मैम मुझे एनसीपी बनाना सिखा दीजिए nursing care plan का। तो ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो था, तो मैंने उनके लिए ये वीडियो तैयार किया है। तो friends ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा और बहुत ही मैंने इजी लैंग्वेज में, Hindi लैंग्वेज में समझाया है। तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखिए और अगर आप नर्सिंग फील्ड से हैं तो nursing care plan बनाना डेफिनेटली सीख जाएंगे ये वीडियो देख के। तो friends चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ, जो कि मेरा हैंडमेड नोटबुक है। तो चलते हैं उसी की तरफ। So let's get started. आज हम पढ़ेंगे एनसीपी बनाना, यानी कि nursing care plan कैसे बनाते हैं। तो ये मैंने fever पे बनाया है, nursing care plan on fever. तो fever कोई भी डिजीज नहीं है, कोई भी बीमारी नहीं है, ये सिर्फ सिम्टम्स हैं, जो कि सिम्टम्स आते हैं कोई भी डिजीज होने के कारण हमारे शरीर में इन्फेक्शन हो जाता है, उसके कारण से fever यानी कि बुखार आने लगता है। तो आज हम बुखार पे ही यानी कि fever पे बनाएंगे, जो कि fever लिखते हैं लेकिन इसका जो मेडिकल टर्म होता है उसको बोलते हैं pyrexia. तो मैंने दोनों ही शब्द यहाँ पे लिख दिए हैं, fever and pyrexia. तो आज का जो nursing care plan है वो हम बनाएंगे fever पे। तो सबसे पहले nursing care plan में क्या करते हैं, हमको छह कॉलम डिवाइड कर लेने हैं। देखिए one two three four five and six, six column बनाएंगे। तो सबसे पहले कॉलम में आएगा Assessment, यानी कि जो भी Assessment करेंगे पेशेंट का। और नेक्स्ट आएगा नर्सिंग diagnosis, यानी कि हम नर्सिंग डायग्नोस क्या करेंगे, क्या निकालेंगे उसकी कि क्या बीमारी है, यानी कि diagnosis में। फिर गोल, हमारा एम क्या है, यानी कि जो बीमारी है हमारा एम है उसको खत्म करना। फिर intervention, यानी कि फिर उस बीमारी के लिए हम क्या क्या करेंगे, intervention का मतलब। नेक्स्ट है इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन में जो हमने किया यहाँ पे वो करेंगे, यानी कि बीमारी के लिए जो हमने एक, एक गोल बनाया था, यानी कि एम्स बनाया था, फिर हमने उस एम्स के अकॉर्डिंग, गोल्स के अकॉर्डिंग हमने काम किया, फिर उसी काम को हमने कर दिया, वो यहाँ पे नोट करेंगे। एंड नेक्स्ट evaluation, last में हमें उसका रिजल्ट क्या मिला। तो चलिए आते हैं स्टार्टिंग। हमारा सबसे पहले कॉलम में क्या आया, Assessment, यानी कि हम ऑब्जर्व क्या करेंगे। तो सबसे पहले आता है सब्जेक्टिव डाटा, यानी कि इसमें दो चीज आती हैं, एक आता है सब्जेक्टिव डाटा और एक आता है ऑब्जेक्टिव डाटा। तो हम सब्जेक्टिव डाटा किसे कहते हैं, जो पेशेंट बताता है कि हमको ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ। मतलब अगर उसे fever आया है तो बताएगा कि हमारी बॉडी गर्म थी, हमें बहुत पसीना आ रहा था, बहुत कमजोरी लग रही है, बहुत लिथर्जी, यानी कि लिथर्जी भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, बहुत थकान महसूस हो रही है। तो जो पेशेंट बताएगा वो सब्जेक्टिव डाटा के अकॉर्डिंग आता है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि the patient says that his body has warm, sweating, weakness, lethargy. आप जो जो वो बताता जाएगा, हेडेक, आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट, ये तो हो गया कि पेशेंट ने जो बताया, ये सारा हो गया कि पेशेंट ने हमें ये चीज बताई है कि हमको ये ये प्रॉब्लम हो रही है। और नेक्स्ट फिर इसके बाद में ऑब्जेक्टिव डाटा। ऑब्जेक्टिव डाटा में हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, यानी कि पेशेंट पे क्या देखते हैं। तो हम देखेंगे दी पेशेंट हैज fever, यानी कि pyrexia. हम देखेंगे कि पेशेंट को fever आ रहा है। fever हम कैसे देखते हैं कि जैसे fever के कई एक्जिला से भी देख सकते हैं, ओरल से भी देख सकते हैं, एंड टेम्परेचर बॉडी टच करके देख सकते हैं कि गर्म है तो उससे पता कर सकते हैं। इसके बाद हम थर्मामीटर से देख सकते हैं। तो देखते हैं कि अगर नॉर्मल से ज्यादा रेंज आई है तो उसको pyrexia, यानी कि उसको fever आ रहा है। अब उस fever के लिए हम क्या करेंगे, तो अब हम बनाएंगे दूसरा पॉइंट, नर्सिंग diagnosis. यानी कि नर्सिंग diagnosis में हम क्या ऑब्जर्व करेंगे, क्या देखेंगे, डायग्नोस करेंगे कि altered body temperature related to disease condition and evidence by taking temperature. यानी कि हम देखेंगे कि उसका अल्टर्ड बॉडी टेम्परेचर है, यानी कि बॉडी टेम्परेचर है वो अलग, मतलब कि कभी fever उतर रहा है, कभी चढ़ रहा है, कभी ज्यादा हो रहा है, कभी कम हो रहा है। तो रिलेटेड टू डिजीज कंडीशन, मतलब कि पेशेंट के अकॉर्डिंग जैसा पेशेंट बताएगा कि किस तरीके से fever आता है, कभी कम हो जाता है, कभी ज्यादा हो जाता है। और फिर ये डिपेंड करता है कि उसको डिजीज क्या है, कौन सी डिजीज है, किसके कारण से हमें उसको fever आ रहा है। तो ये हम यहाँ पे ये यहाँ पे नोट कर देंगे, altered body temperature related to disease condition as evidence by taking temperature, यानी कि टेम्परेचर लेने के बाद। फिर इसके बाद में हमने देखा कि उसको ये ये प्रॉब्लम्स है, यानी ये हमने डायग्नोस निकाली। अब हम एक गोल तैयार करेंगे। तो गोल हमारा क्या होगा, टू रिड्यूस बॉडी टेम्परेचर। क्या है, हमने देखा था कि बॉडी में टेम्परेचर है, तो हमारा जो गोल है वो बॉडी के टेम्परेचर को खत्म करना है, यानी कि कम करना है, खत्म करना है। तो टू रिड्यूस बॉडी टेम्परेचर, ये हमने गोल बना लिया कि हमको उसके बॉडी का जो पेशेंट है उसके बॉडी का टेम्परेचर खत्म करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले assess the vital signs. Intervention में हम करेंगे, यहाँ पे तो हमने बनाया यानी कि एक प्लान किया कि ये करना है, अब यहाँ पे हम करेंगे असेस द वाइटल साइन, यानी कि उसका वाइटल साइन चेक करेंगे, टेम्परेचर, पल्स, रिस्पिरेशन, तो जितना होगा उसका हम लिखेंगे, ज्यादा आ रहा है कम आ रहा है उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे।
अब यहाँ पे इसके बाद क्या करेंगे, प्रोवाइड कोल्ड स्पंजिंग। जैसे हम घर में हैं या पेशेंट घर में रहता है या घर में अक्सर क्या करते हैं कि कोल्ड स्पंजिंग करते हैं, हैंकी ले लेते हैं, उसमें से ठंडा पानी लेके स्पंजिंग करते हैं, यानी कि पूरा पोंछते हैं हाथ मुंह पैर, तो उससे कम हो जाता है। नेक्स्ट देखिए प्रोवाइड एक्स्ट्रा ब्लैंकेट। अगर पेशेंट को बहुत ठंड लग रही है, कभी कभी क्या होता है पेशेंट को बहुत गर्मी लगती है, तो गर्मी के अकॉर्डिंग हमें उसे कोल्ड स्पंजिंग प्रोवाइड करेंगे। यदि पेशेंट को बहुत ठंड लग रही है तो एक्स्ट्रा ब्लैंकेट प्रोवाइड करेंगे, यानी कि उसको एक कंबल उड़ा देंगे ताकि उसे राहत मिले। फिर इसके बाद में हम और क्या करेंगे, provide keep keep and calm environment, यानी कि बहुत शांत वातावरण उसे प्रोवाइड करेंगे कि बहुत ज़्यादा शोर शराबा ना हो क्योंकि पेशेंट इरिटेट होने लगेगा। And next provide healthy diet, यानी कि उसे हम fever के अकॉर्डिंग हेल्दी डाइट प्रोवाइड करेंगे। And next administer antipyretic medication and prescribe by doctor, यानी कि उसको एडमिनिस्टर करेंगे, यानी कि दवाई देंगे एंटीपायरेटिक, यानी कि बुखार उतरने वाली, एज प्रिस्क्राइब बाय डॉक्टर, जो हमें डॉक्टर ऑर्डर करेगा। और यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं प्रोवाइड साइकोलॉजिकल सपोर्ट, पेशेंट को समझाएंगे कि आप जल्दी सही हो जाएंगे, घबराइए नहीं, हमने दवा कर दिया है, आपको ट्रीटमेंट दे दिया है, आपका थोड़ी देर में बुखार कम हो जाएगा, फिर धीरे धीरे जो भी आपकी अंदर कमजोरी लग रही है वो खत्म हो जाएगी, यानी सारा हमें पेशेंट को साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना है। नेक्स्ट क्या है, इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन में हमने जो कर दिया तो यहाँ पे क्या है, असिस्ट प्रोवाइडेड एडमिनिस्टर्ड। मैंने यहाँ पे एक पॉइंट सिर्फ लिखा है, सिर्फ समझाने के लिए। आप यहाँ पे क्या लिखोगे, असिस्ट दी वाइटल साइन, यानी वाइटल साइन ले लिया। और, और क्या लिखेंगे, provided cold sponging, provided extra blanket, provided keep and calm environment, provided healthy diet and provide and administered antipyretic medication as prescribe by doctor, provided medication, यह हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये सब हम कर चुके। अब इसके बाद में हमें रिजल्ट क्या निकला, patient temperature has been reduce, जो पेशेंट का टेम्परेचर था यानी fever था वो खत्म हो गया, यानी कि बुखार ठीक हो गया, ये हमारा रिजल्ट निकला। तो आप इसी तरीके से मतलब पेन का बना सकते हैं, कोई भी डिजीज का बना सकते हैं। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बनाया है। इस तरीके से एनसीपी तैयार करते हैं जो कि बहुत ही इजी है। तो friends, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मैंने जैसा कि आपको बताया कि वन बाय वन करके मैं सारे आंसर देती जाऊंगी, आ, सारा वीडियो बनाती जाऊंगी। तो बस जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके सारे जितने भी क्वेश्चन है सबका आंसर देती जाऊंगी। तो friends, इसी के चलते मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।